हाय VIRGO कन्या राशि, कैसे हैं आप सभी? स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पे। आज हम आपकी 2023 न्यू ईयर की रीडिंग करने वाले हैं। और यस, मैंने सभी राशियों की रीडिंग डाल दी थी, लेकिन मैं VIRGO की, VIRGO साइन की भूल गई थी, तो आज मैं ये वीडियो डाल रही हूँ पूरे साल की। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आपकी रीडिंग। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। क्या बोलता VIRGO कन्या राशि, year 2023. Thank you, thank you, thank you so much. Namah Shivaya. Nine of Cups. Hmm. Hanged Man. King of Cups. The Lovers. <clears throat> Two of Cups. Okay. Hmm. Okay, Seven of Swords. Seven of Wands. And Queen of Swords. <clears throat> Thank you. Namah Shivaya.
Star, hmm, Page of Swords, okay. <clears throat> Seven of Cups, Chariot, okay, right. Bottom of the deck है हमारे पास किंग ऑफ वॉन्ड्स। होप, अ, थोड़ा सा ठीक कर लेते हैं। या ओके माय डियर VIRGO, कन्या राशि, अगर मैं आपके रिलेशनशिप्स की बात करूँ तो यहाँ पर जो आपके लिए नाइन ऑफ कप्स की ऊर्जा है और उसको क्लैरिफाई किया है द स्टार कार्ड ने, तो आप कुछ लंबे समय से या फिर कुछ वक्त से आप अपने रिश्तों को में बैलेंस बनाने की कोशिश करते आ रहे हैं। मुझे कुछ ऐसा दिखाई दे रहा है कि कुछ बैलेंस क्रिएट करने की कोशिश कर रहे हैं, चीज़ों को ठीक करने की कोशिश कर रहे हैं और रिलेशनशिप्स को हील करने की कोशिश कर रहे हैं। तो वो चीज़ें आपको इस, अ, नई इस साल में आपको दिखेंगी, आपके रिलेशनशिप बेहतर होते हुए नज़र आएँगे और अलाइनमेंट में आते हुए बेसिकली रिश्ते नज़र आएँगे। जिन रिश्तों में खटास आ रही थी वो भी चीज़ें हील होती हुई यहाँ पर नज़र आ रही हैं और आप भी बहुत ही ऑनेस्टी के साथ, प्योरिटी के साथ उन रिश्तों को निभाते हुए नज़र आ रहे हैं। लेकिन अगर मैं बात करूँ with the nine of cups, आप भी कहीं ना कहीं उन रिश्तों से ये चाहेंगे कि आपको इक्वली इम्पोर्टेंस दी जाए या आप पर फोकस किया जाए या आपको आ, मतलब आपका ये कंसर्न रहेगा कि वो जो रिश्ते जो आप निभा रहे हैं वो आपको भी उतनी ही इम्पोर्टेंस दें जितनी कि आप उनको दे रहे हैं। तो एक होता है ना कि जिसे हम कहते हैं कि फोकस में आना रिश्तों के मामले में, तो वो फोकस आप चाहते होंगे इस इस साल की इस साल की अगर मैं बात करूँ रिलेशनशिप्स की। और बाकी अगर आपके रिलेशनशिप्स ओवरऑल मैं बात करूँ तो बहुत ही खूबसूरत रहने वाले हैं, अलाइनमेंट में आ रहे हैं। यहाँ पे आपके कप्स भी बहुत स्टेबल पड़े हुए हैं और बहुत ही फर्म, मतलब बहुत ही तरीके से यहाँ पर रखे हुए हैं, तो कोई मुझे दिक्कत यहाँ पर नज़र नहीं आ रही है आपके इमोशंस में, आपके रिश्तों में।
और आप भी उन्हें बखूबी निभाते हुए नज़र आ रहे हैं। जहाँ जिन चीज़ों में कंट्रोल करने की ज़रूरत है वहाँ कंट्रोल भी हो रहे हैं, कंट्रोलिंग भी आप नज़र आ रहे हैं। किसके साथ कितना आ, कितना व्यवहार आपको करना है वो उस तरीके से अगर मैं बोलूँ तो यहाँ पर ये है रिश्तों की बात, लेकिन बहुत ही नाप तोल के साथ आप चल रहे हैं, बहुत ही मैनेज करके चीज़ों को चल रहे हैं कि कोई मुझे कितनी रिस्पेक्ट दे रहा है, कोई मुझे कितनी तवज्जो दे रहा है, उसके साथ मुझे उतना बिहेव करना है, और कौन मुझे कितना इग्नोर कर रहा है उसके साथ मुझे उतना डिस्टेंस मेंटेन करके रखना है, उसके साथ उतना मुझे उस तरीके से बात करनी है। तो बेसिकली रिश्ते यहाँ पे बैलेंस्ड होते हुए नज़र आ रहे हैं, डोंट वरी। और रिश्ते को लेकर के या रिलेशनशिप के रिगार्डिंग अगर आप किसी तरह की न्यूज़ की वेट कर रहे थे तो वो भी आती हुई नज़र आ रही है मुझे यहाँ पर आपके लिए। और या और हीलिंग हो रही है बेसिकली, जो रिश्तों में खटास आ रही थी उनमें हीलिंग होते हुए मुझे यहाँ पर नज़र आ रही है इस साल। और अगर मैं बात करूँ आपकी करियर की, यहाँ पर है hanged man and page of swords. My dear, hang hanged man यहाँ पर ये बताता है थोड़ा सा ब्रेक लेने का, थोड़ा सा पॉज लेने का। तो ये ईयर मैं बोलूँगी कि आपके लिए, आपके करियर के अकॉर्डिंग लाइफ चेंजिंग हो सकता है। आपको कुछ ना कुछ यहाँ पे शिफ्ट्स यहाँ पे चल रहे हैं, चेंजेस का समय आ रहा है, कोई मेजर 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 डिसीजंस लेने पड़ सकते हैं, एकदम से कुछ डिसीज़न लेना पड़ सकता है। तो यहाँ पे कुछ अवेकनिंग सी होती हुई नज़र आ रही है मुझे करियर के लिहाज से। तो आपको बोला जा रहा है यहाँ पर थोड़ा सा आपको काम रहना है, शांत रहना है और चीज़ों को समझदारी से लेकर के चलना है, हल्के फुल्के अंदाज़ में लेकर के आपको चलना है, कंटेम्पलेट करना है, मेडिटेट करना है और तब चीज़ों को आगे लेकर के बढ़ाना है, क्योंकि यहाँ पे एक शिफ्ट मुझे नज़र आ रहा है और आपको बोला जा रहा है जो भी चीज़ें आपके करियर के अकॉर्डिंग इस साल हो रही हैं उनको एक नज़, अलग नज़रिए से आपको देखने की ज़रूरत है इस साल, क्योंकि थोड़ी सी डिफ़िकल्टीज़ यहाँ पर मुझे आती हुई दिख रही है, क्योंकि यहाँ पे भी क्लाउड्स हैं तो डिफ़िकल्टीज़ तो यहाँ पे थोड़ी ऑब्स्टिकल्स आपके करियर में हो सकते हैं, उतार चढ़ाव मैं देख रही हूँ, लेकिन अगर आप उन्हें बहुत ही शांति के साथ, पीस के साथ अगर आप उन्हें हैंडल करेंगे और सही समय पर सही एक्शंस अगर आप लेते हैं कॉन्फिडेंस के साथ, तो डेफिनेटली आप उन सिचुएशंस में से बहुत ही ईजिली निकल जाएंगे। वो सिचुएशंस या फिर वो ऑब्स्टेकल्स जो है बहुत मेजर नहीं है, माइनर माइनर है, डोंट वरी, ठीक है। तो अगर आप अपनी समझदारी का, अगर आप अपनी इंटेलिजेंस को सही तरीके से यूज़ करेंगे, ठीक है, तो आप इन सिचुएशन से बहुत ईजिली निकल जाएंगे। और अगर यहाँ मैं बात करूँ आपके हेल्थ की, यहाँ पर है king of cups and seven of cups. तो माय डियर, थोड़ा सा ना यहाँ पर आपको बोला जा रहा है फोकस्ड होने के लिए अपने हेल्थ को लेकर के, क्योंकि बहुत चीज़ें चल रही हैं लाइफ में, पूरे ईयर की यहाँ पे बात हो रही है, तो उतार चढ़ाव चलते रहते हैं, चाहे वो आपके रिलेशनशिप्स हो, चाहे वो आपका करियर हो। तो आपको फोकस रहने की ज़रूरत है सिर्फ एक जगह पे। जो चीज़ आपकी लाइफ में, जिस चीज़ को लेकर के आपकी प्रायोरिटी है, सबसे ज़्यादा मुझे यहाँ पर प्रायोरिटी आपके लिए अभी फ़िलहाल के लिए शायद लग रही है कि आपकी हेल्थ, आपकी इमोशनल हेल्थ यहाँ पर फोकस में आ रही है, ठीक है। आपके इमोशंस को थोड़ा कंट्रोल करने की बहुत ज़रूरत है।
और जिस वजह से कि आप भी बहुत ज़्यादा नेगेटिव हो रहे हैं और इस वजह से आपकी हेल्थ पर उसका बुरा असर पड़ रहा है या आप अपनी हेल्थ को इग्नोर करते हुए नज़र आ रहे हैं, तो ऐसा आपको पूरे साल नहीं करना है। आपको यहाँ पर ये बोला जा रहा है, ठीक है। अपने आपको जो आपको सबसे पहले देखना है कि आपके लिए प्रायोरिटी क्या है। अगर हेल्थ में कुछ इश्यूज़ आते हैं तो हेल्थ को लेकर के स्ट्रॉन्ग एक डिसीज़न लेने की ज़रूरत है, ठीक है। अगर कहीं आपको लग रहा है कि मेरे करियर में इस समय कुछ सिचुएशंस ऐसी हैं तो करियर को लेकर के आपको फोकस होने की, मतलब एक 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 ना फोकस क्रिएट करने की बेसिकली ज़रूरत है, चीज़ों को बिखेरना नहीं है। क्योंकि सेवन ऑफ कप्स कहीं ना कहीं कन्फ्यूजन्स की एनर्जीज आती है कि आप हर जगह तो हाथ मार रहे हैं, एक जगह फोकस नहीं कर रहे हैं, जिस वजह से कि सभी चीज़ों को आप कंट्रोल भी नहीं कर पा रहे हैं और सभी चीज़ों को क्या उनमें से कोई एक चीज़ भी कंट्रोल में नहीं आ रही है। और ये स्पेसिफिकली हेल्थ के लिए आया है तो हेल्थ पर थोड़ा फोकस करने की ज़रूरत है। हेल्थ को लेकर के बिल्कुल इग्नोर नहीं होना है। जितना हो सके अगर आप ग्रीन वेजिटेबल्स का हेल्दी डाइट लेंगे उतना अच्छा रहेगा और हेल्दी रूटीन को अपनाएंगे उतना आपके लिए अच्छा रहेगा। और किसी भी तरह के फास्ट फूड या फिर बाहर के खाने को, तले हुए खाने को अगर अवॉइड करेंगे तो वो आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। कभी कभार की बात एक अलग होती है, लेकिन ज़्यादातर उसे अवॉइड ही करना है आपको इस साल के लिए। आपके लिए यहाँ पर जो मैसेज आ रहा है। और <clears throat> अगर स्पिरिचुअली यहाँ पर मैं बात करूँ आपके लिए द लवर्स का कार्ड है और चैरियट की ऊर्जा है। कोई देखिए यहाँ पर वर्गोस आप लोग हो सकते हैं, आप लोग किसी क्रॉस रोड्स पर हों, कुछ ना कुछ कन्फ्यूजन्स, कुछ ना कुछ डिसीजंस आपको मेजर मेजर लेने पड़ सकते हैं और ये स्टकनेस भी कहीं ना कहीं इसी वजह से है। मे बी आपका यहाँ पर हार्ट चक्रा हील होना रहता है या फिर कोई रिलेशनशिप इश्यूज हैं या रिलेशनशिप में कोई इशू नज़र आ रहा है या कि रिलेशनशिप की हीलिंग होनी बहुत ज़रूरी है। कुछ ना कुछ यहाँ पर सिम्टम्स मुझे दिखाई दे रहे हैं, तो आपको बोला जा रहा है जब तक आप उस सिचुएशन को हील नहीं करोगे, क्योंकि यहाँ पर है आर्च एंजल गैब्रियल, तो गैब्रियल यहाँ पर आए हैं। गैब्रियल जो होते हैं वो हार्ट चक्रा को हील करने के लिए माने जाते हैं, तो आप उनसे प्रार्थना कर सकते हैं वो आपके हार्ट चक्रा को हील करें। और जैसे ही आप अपने हार्ट चक्रा को हील करेंगे, यहाँ पर देख रहे हैं चैरियट की ऊर्जा है, वैसे ही आपकी जो भी रुकी हुई ग्रोथ है, चाहे वो इमोशनल हो, आपकी रिलेशनशिप हो, आपकी करियर हो, आपकी स्पिरिचुअल ग्रोथ हो, वो आगे बढ़ेगी, उसको एक जिसे कहते हैं पुश मिलेगा, वो आगे ग्रोथ लेगी, सक्सेस मिलेगी उसको आगे, वो आगे ग्रो करेगी बेसिकली। तो आपको उस पर फोकस करने की ज़रूरत है। अपने हार्ट चक्रा को बेसिकली हील कीजिए, क्योंकि मुझे यहाँ पर आपका हार्ट चक्रा ब्लॉक्ड होता हुआ नज़र आ रहा है और यहाँ पर आर्च एंजल गैब्रियल आपकी मदद के लिए बिल्कुल यहाँ पर हैं और वो चाहते हैं कि आप अपने हार्ट चक्रा को हील करें। ये किसी रिलेशनशिप को लेकर के भी हो सकता है।
और अगर मैं ओवरऑल यहाँ पर थोड़ी सी बात करना चाहती हूँ my dear, career की अगर बात कर ली जाए यहाँ पर, तो द हैंग्ड मैन जिस तरीके से नज़र आ रहा है मुझे, क्योंकि कुछ ना कुछ मेजर शिफ्ट ट्रांजिशन यहाँ पर चल रहा है करियर के रिगार्डिंग या ओवरऑल आपकी लाइफ हो सकती है, अपने अकॉर्डिंग देखिए, ठीक है। ये जर्नल रीडिंग है तो अपने अपने अकॉर्डिंग अपनी लाइफ से मैच कर सकते हैं आप यहाँ पर। तो बेसिकली आपकी विशेस फुलफिल हो रही हैं इस, अ, साल में, आपको ये बताया जा रहा है, लेकिन उसके लिए उन विशेस को फुलफिल करने के लिए, उन मन्नतों को पूरा करने के लिए आपको थोड़ा सा पहले ब्रेक लेना होगा, ठीक है, और समझदारी के साथ चीज़ों को आगे बढ़ाना होगा, क्योंकि आपकी तरफ बहुत ही खूबसूरत अपॉर्चुनिटीज़ आ रही हैं, चाहे वो आपका, अ, करियर अपॉर्चुनिटीज़ हो, चाहे वो आपका दिल का मामला हो, ठीक है। तो बहुत ही खूबसूरत अपॉर्चुनिटीज़ इस साल आते हुए आपकी तरफ दिख रही हैं, ऑफर्स आते हुए आपकी तरफ दिख रहे हैं, लेकिन अगर आप हील्ड नहीं हैं, आप बैलेंस नहीं हैं, आप अलाइन नहीं हैं, तो उन चीज़ों को आप ग्रैब नहीं कर पाओगे। अगर आप फोकस नहीं हैं, ठीक है, तो आप उन चीज़ों को ग्रैब नहीं कर पाओगे। अगर आप कॉन्फिडेंट नहीं होगे तो आप उन चीज़ों को ग्रैब नहीं कर पाओगे। तो सबसे पहले ये बहुत ज़रूरी है कि आप जिस भी स्थिति में हो अपने अंदर के कॉन्फिडेंस को डेवलप करें, पॉजिटिव रहें, ठीक है। और कोई भी डिसीज़न लेने से पहले आपको मेडिटेट करना है, कंटेम्पलेट करना है, सोच विचार करके ही चीज़ों को लेना है, ठीक है। क्योंकि थोड़ा वक्त आ सकता है, हैंग्ड मैन की ऊर्जा यही बता रही है, थोड़ा ब्रेक का समय है, ठीक है, थोड़ा रेस्ट का समय है, चीज़ों को कंटेम्पलेट, चीज़ों को कंटेम्पलेट माने सोचने समझने का कि मेरे साथ चीज़ें किस तरीके से चलती आ रही हैं, क्यों चलती आ रही है, अब उनको क्या करना है, नाप तोल करना चीज़ों को, उन वो सब, अ, आपको देखने की बहुत अच्छे से ज़रूरत है। और मेरे साथ वैसा क्यों हुआ, किस लिए हुआ, मैंने क्या लेसन सीखे हैं अपनी लाइफ में, अब मुझे आगे क्या करना है, मुझे क्या गो, मेरा क्या गोल है, मुझे क्या पाना है मेरी लाइफ में, मेरी लाइफ में, अ, क्या चीज़ें हैं जिनको मुझे बैलेंस करके बेसिकली चलने की ज़रूरत है, किन चीज़ों को हील करने की मुझे ज़रूरत है, किन चीज़ों को let go करने की ज़रूरत है, ये सब चीज़ों के कंटेम्पलेशन आपके लिए बहुत ज़रूरी है। इन चीज़ों के बारे में सोचना आपके लिए बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो तभी आप आगे बढ़ सकते हैं। और यहाँ पर अगर चैलेंज की ही बात की जाए तो यहाँ पर आपके लिए टू ऑफ कप्स की ऊर्जा है, ठीक है। और टू ऑफ कप्स यहाँ पर आपको क्या बता रहा है, ये बैलेंस मेंटेन करने के लिए ही आपके लिए मैसेज आया है कि ये साल हो सकता है कि, अम, आपको बैलेंस क्रिएट करने में, अभी बैलेंस क्या, अभी ये बैलेंस की बात हो रही है तो आपको देखना आपकी लाइफ में कि आपकी लाइफ में कहाँ इम्बैलेंस हो रहा है, कोई रूटीन इम्बैलेंस है आपका, आपके इमोशंस इम्बैलेंस है, रिश्ते, प्रैक्टिकल लाइफ आपकी, आपका करियर क्या है, मतलब कुछ कहीं तो इम्बैलेंस आपका चल रहा है, तो उसको बैलेंस क्रिएट करने की ज़रूरत है। और वही आपके लिए चैलेंज भी बना हुआ है। अगर आप इसमें बैलेंस क्रिएट कर लेते हैं, ठीक है, और इसमें बैलेंस लाने का सिर्फ एक ही तरीका है कि कभी किसी चीज़ में जल्दबाजी नहीं करनी है, ठीक है, मैनेज करके चीज़ों को आगे बढ़िए, टाइम टेबल बनाइए, ऑनेस्टी के साथ आपको आगे बढ़ना है, प्योरिटी के साथ आपको आगे बढ़ना है, ठीक है। अपनी क्रिएटिविटी को, पैशन को जितना हो सके यूज़ कीजिए, आपको यहाँ पर बोला जा रहा है।
और हो सकता है यहाँ पे जिस तरीके से मैंने आपको बोला कि आपके पास कोई दो ऑप्शंस हो सकते हैं या आप क्रॉस रोड्स पर हो सकते हैं माय डियर, ठीक है। तो जल्दबाजी में अगेन मैं बोलूँगी, जल्दबाजी में आपको कोई डिसीज़न नहीं लेना है, ठीक है। और ये साल रहेगा कि हाई पॉसिबिलिटीज़ बन रही हैं कि आप लोग या तो किसी रिश्ते में बंधने जा रहे हैं या फिर आप बेसिकली पार्टनरशिप की मुझे यहाँ पर वाइब्स आ रही हैं with the lovers and the two of cups, ठीक है। कोई कमिटमेंट आपको मिल सकता है या फिर आप कोई पार्टनरशिप आप कर सकते हैं, बिजनेस पार्टनरशिप भी हो सकती है ये, ठीक है, वो आपके लिए बहुत फ्रूटफुल रहेगी इस साल। तो आपको यहाँ पर बोला जा रहा है इस साल जो भी डिसीजंस लेने हैं बिल्कुल जल्दबाजी में नहीं लेने हैं, ठीक है। अग्रेसिव डिसीजंस आपको नहीं लेने हैं, सोच समझ करके आपको डिसीजंस लेने हैं। अगर आप सोच समझ करके डिसीजंस लेंगे तो आपके लिए हाईली फ्रूटफुल होगा। और मैं कहूँगी क्योंकि जि-, जिस तरीके से कार्ड्स आए हैं with the hanged man and seven of swords, ये दोनों ही कार्ड्स ये बताते हैं कि अगर आप अ, अ, किसी भी डिसीज़न को लेने से पहले थोड़ी देर भी अगर आप मेडिटेट कर लेते हैं, टेन मिनट्स फिफ्टीन मिनट्स भी अगर आप मेडिटेट कर लेते हैं तो वो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा, आप बिल्कुल सही डिसीज़न ले पाएंगे। यहीं अगर हम बात करें डिवाइन की, तो वो आपको क्या गाइड करना चाहते हैं, अ, उनकी तरफ से क्या GUIDANCE है आपके लिए, तो यहाँ पर है सेवन ऑफ वॉन्ड्स और queen of swords. My dear, अपने आपकी लाइफ में ना जितनी भी, अ, ये उतार चढ़ाव, क्योंकि हम सभी की लाइफ में आते हैं, किसी की लाइफ स्टेबल नहीं चलती है, ऐसा नहीं होता है कि आपकी लाइफ में कभी उतार चढ़ाव आएंगे ही नहीं, ठीक है ना। लाइफ तो है ही, चेंजेस आते रहते हैं, ठीक है ना, दिन रात होता ही रहता है। तो जो भी ऑब्स्टिकल्स आपकी लाइफ में आए, आपको बोला जा रहा है कि आपको स्टैंड लेना है, आपको पीछे नहीं मुड़ना है, आपको अपनी ऊर्जा को लो नहीं करना है, अपनी पॉजिटिविटी को लो नहीं करना है, अपने अंदर की फायर को कम नहीं होने देना है, आगे बढ़ते जाना है। इन चीज़ों से आपको घबराना नहीं है बिल्कुल भी। अपने अंदर की जो स्पिरिट है ना उसको कायम रखना है, अपने अंदर की पॉजिटिविटी को आपने कायम रखना है और आगे बढ़ना है। और मतलब उन तकलीफ़ों से या फिर जो भी ऑब्स्टेकल्स जो भी आपकी लाइफ में आ रहे हैं ना चैलेंजेस, उनसे उन उन कॉम्पिटिशन्स वगैरह से उनसे डरना नहीं है बिल्कुल भी। कॉन्फिडेंटली उनका आपको सामना करना है। और जो भी एक्सपीरियंस आपने अपनी लाइफ में गेन करा है with the queen of swords, आप लोग ऑलरेडी एक्सपीरियंस्ड हैं, तो उस बेसिस पर आपको अपनी लाइफ में मेजर डिसीजंस लेने हैं, क्योंकि ये भी कहीं ना कहीं डिसीजन लेने की बात ही करती है। आप लोग बहुत स्पिरिचुअल हैं वर्गोस, बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअल है। मैं कुछ लोगों के लिए यहाँ पर स्पिरिचुअल यूनियन भी यहाँ पर देख रही हूँ। मैं आपकी बहुत, जो लोग यहाँ पे स्पिरिचुअली अलाइनमेंट में है ना, या स्पिरिचुअली जो आगे ग्रो कर रहे हैं, मैं आपका स्पिरिचुअल यूनियन होते हुए देख रही हूँ और आपकी बहुत ग्रोथ होते हुए यहाँ पर आगे देख रही हूँ।
बहुत प्रोटेक्टेड है आप लोग और बहुत आगे बढ़ रहे हैं आप लोग। और बस डिवाइन आपको यही कहना चाहते हैं कि अपने एक्सपीरियंस को आपने लेकर के आना है, उससे जो भी आपने लेसन सीखे हैं उस एक्सपीरियंस को अप्लाई कर दीजिए इस साल और उस बेसिस पर आपको डिसीजंस लेने हैं और बिल्कुल भी आपको पीछे नहीं हटना है, ठीक है, आगे बढ़ते जाना है। अगर आप ये अपने अंदर उस कॉन्फिडेंस को ले आएंगे, उस ऊर्जा को अगर आप जीवित रखते हैं तो आपकी विशेष यहाँ पे फुलफिल हो रही हैं, जो मैंने आपको यहाँ पर मैसेज दिया है, ठीक है। तो बेसिकली आपको इन छोटी-छोटी दिक्कतों से घबराना नहीं है। आप एक किंग हैं, ठीक है, आप एक किंग हैं। किंग के अंदर क्या, क्या एक क्वालिटी क्या होती है, वो पूरी प्रजा की देख रेख करता है। तो क्या वो छोटी-छोटी डिफ़िकल्टीज से डर जाता है? वो कितने बड़े-बड़े डिसीज़न लेता है, इतनी बड़ी-बड़ी प्रॉब्लम्स में भी वो इतने अच्छे-अच्छे डिसीजंस ले लेता है। तो वैसे ही आपको भी काम करना है इस साल, आपको बोला जा रहा है। चलिए और देखते हैं आपके लिए। बस अपने अंदर की स्ट्रेंथ को जगा के रखना है, पॉजिटिविटी को जगा के रखना है, ठीक है। और डिवाइन से जितना कनेक्टेड रहेंगे, मेडिटेट करेंगे, चीज़ों को सोच समझ करके आगे बढ़ेंगे, उतना ही आपके लिए अच्छा है। ओके, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। 2023 VIRGO कन्या राशि वालों के लिए भोले बाबा और क्या आप गाइड करना चाहते हैं उन्हें प्लीज़ बताएं। ओम नमः शिवाय, VIRGO कन्या राशि। सी, मैंने आपको यही बोला और डिवाइन भी आपको, भोले बाबा भी आपको यही मैसेज दे रहे हैं कि रिबेल की ऊर्जा में आ जाओ, अपने आप को बंदिशों से बाहर निकालो, लिमिट मत करो, अपनी पोटेंशियल को समझो, अपनी पावर को समझो कि आप कौन हो। आप एक राजा के समान हो, आप एक योद्धा हो, ठीक है, जो कभी हार नहीं मानता, ठीक है। अगर आपको ऐसा लग रहा है, क्योंकि यहाँ पे फीनिक्स की भी ऊर्जा है, अगर आपको ऐसा लगता लग रहा है, ऐसा लगे इस साल की जैसे कि किसी वक्त पर भी अगर आपको ऐसा लगता है कि मेरा मेरी लाइफ में जैसे सब कुछ ख़त्म हो चुका है, तो अपने आप को उसी में ही जगाना है, अपने अंदर की स्पिरिट को वहीं जगाना है आपको बोला जा रहा है, क्योंकि वो एक कहीं ना कहीं नई शुरुआत है, आपकी नई शुरुआत है, वो बेसिकली वो आपकी जीत है, वो आपको विजय की ओर लेकर जा रही है, वो आपको सक्सेस की ओर लेकर जा रही है, वो आपको बिल्कुल सही दिशा की ओर लेकर जा रही है आपके साथ, क्योंकि किया ही ऐसा जा रहा है। अगर आपकी लाइफ में ऐसी सिचुएशंस पैदा की जा रही है डिवाइन की तरफ से, तो वो की ही ऐसी जा इसलिए जा रही है कि आप अपनी पोटेंशियल को बेसिकली समझें और आपने जितना अपने आप को लिमिट कर रखा है ना, सिचुएशन से आप बाहर निकलें, आपको अपने बारे में पता चले कि आप हैं कौन और आप कर क्या सकते हैं।
कुछ लोगों की यहाँ पे क्रिएटिविटी ओपन हो रही है, आपकी क्रिएटिविटी खिल कर के बाहर आ रही है। कुछ लोग अपने पैशन को फॉलो कर सकते हैं। ये जो हैंग्ड मैन की ऊर्जा है ना, ये कुछ मेजर ट्रांसफॉर्मेशन मुझे लग रहा है, कुछ शिफ्ट एकदम से कि आप कुछ और करते हुए आ रहे थे, खासकर करियर के क्षेत्र में अगर मैं बात करूं तो एकदम से यू टर्न ले लेना या कुछ अलग से करना, ठीक है, जो शायद आपने पहले कभी सोचा नहीं था या कोई आपका ड्रीम था। हम्म, okay, past lives, oh my god. <laughs> Okay, hmm, wow, right, thank you. Fool, देखिए मैं वही बोल रही हूँ आपको, और आपको डेफिनेटली यहाँ पर हीलिंग की ज़रूरत है माय डियर। आपकी हार्ट चक्र की हीलिंग की बहुत ज़रूरत है, मैसेज आ चुका है यहाँ पर। तो पास्ट लाइफ से यहाँ पे कुछ लोगों का यहाँ पर पास्ट लाइफ कर्मा यहाँ पे रिलीज़ हो रहा है। इस साल आप उस पास्ट लाइफ कर्मा को रिलीज़ करेंगे। ये जो चेंज भी मैं देख रही हूँ ना, ट्रांजिशन मोड जो देख रही हूँ, आप किसी कार्मिक पैटर्न से बाहर निकल कर आ रहे हो और आपके एंसेस्टर्स आपको पूरा सपोर्ट कर रहे हैं, वो आपके साथ हैं, वो आपको गाइड कर रहे हैं। डोंट वरी, आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। और आपको बोला जा रहा है कि ये जो भी सिचुएशंस चल रही हैं ना, वो पास्ट लाइफ के कर्मों का लेखा जोखा है। तो अपने आप को इस तरीके से अम, ऐसा सोचने की ज़रूरत नहीं है कि मेरे साथ ही ऐसा क्यों, मैंने कभी किसी का बुरा नहीं करा है तो ये मेरे साथ ही ऐसा क्यों हो रहा है। तो डिवाइन आपको यही बोल रहे हैं, ये चक्र ऑलवेज चलता रहता है, आप प्रोटेक्टेड हैं, डोंट वरी, वो आपको सेफली लेकर के आगे चल रहे हैं और आप किसी कार्मिक बंधन से बाहर आ रहे हैं, आप उसको कंप्लीट, अ, कर रहे हैं, कंप्लीशन दे रहे हैं आप उसको। तो आपको घबराना नहीं है, क्योंकि अब शुरुआत करने की है एक नई जर्नी। क्योंकि हो सकता है आप लोग किसी ऐसे करियर में स्टक थे या किसी ऐसे रिलेशनशिप में स्टक थे, अब ज़रूरत है उससे बाहर आने की। तो ये ट्रांजिशन मोड हो ही उसी ले रहा है, तो उसके लिए आपकी हीलिंग होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है, क्योंकि ये नई शुरुआत तभी होगी, उसके लिए हीलिंग होना, आपकी हार्ट चक्रा की हीलिंग होना बहुत ज़रूरी है। हार्ट चक्रा को जब तक आप हील नहीं करोगे, अपने, अ, इमोशंस को आप जब तक हील नहीं करोगे, तब तक आप आगे नहीं बढ़ पाओगे। तो आपको यहाँ पर डिवाइन यही बोल रही हैं कि अपने हार्ट चक्रा को हील कीजिए माय डियर। मैं कहूँगी कि ये आप मंत्रा बना लीजिए और, अम, आपके हार्ट चक्रा का जो बीज मंत्रा होता है वो होता है यम, वाई ए एम, यम। इसे जितना चैंट करेंगे उतना अच्छा रहेगा। और ये साल आपके लिए जो ग्रीन कलर है वो लकी कलर रहने वाला है। ग्रीन कलर का जितना आप यूज़ करेंगे डे टू डे लाइफ में, चाहे आप किसी भी तरीके से यूज़ कर रहे हैं, कपड़ों में, अ, गैजेट्स में, कलर्स, किसी भी तरीके से उस कलर को यूज़ कीजिए, ग्रीन वेजिटेबल्स को यूज़ कीजिए, नेचर के साथ टाइम स्पेंड कीजिए, तो वो उतना ही आपके हार्ट को भी हील करेगा। चैंटिंग कीजिए, मेडिटेशन कीजिए, वो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। डिवाइन आपको यहाँ पर बोल रहे हैं।
ठीक है, क्योंकि जितनी जल्दी आप अपने हार्ट चक्रा को हील करेंगे उतनी जल्दी ही आगे की पॉसिबिलिटीज़ के लिए आप ओपन रहेंगे, ठीक है। ओम नमः शिवाय, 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 ओम नमः शिवाय। और क्या मैसेज है VIRGO कन्या राशि वालों के लिए भोले बाबा 2023 के लिए और क्या मैसेज देना चाहते हैं? यूनिवर्स, सी मैंने आपको बोला ना, यूनिवर्स आपके साथ है, वो आपको देख रहे हैं, उनकी पूरी नज़र है। डिवाइन यूनिवर्स आप जो भी उन्हें बोलते हैं, आपके एंजल्स, आपके स्पिरिट गाइड, आपके एंसेस्टर्स, उनकी प्रेजेंस है यहाँ पर, वो आपको देख रहे हैं। आप किसी बहुत बड़े एक साइकिल को क्लोज करने, मैंने आपको ये बात बोली ना, हालांकि यहाँ पे वर्ल्ड कार्ड की एंट्री नहीं थी कि आप किसी साइकिल को क्लोज कर रहे हैं और वहीं ये यूनिवर्स का कार्ड आ गया, ये वर्ल्ड कार्ड है। तो आपको यही बोला जा रहा है कि आप किसी एक साइकिल को क्लोज कर रहे हैं, किसी एक कार्मिक पैटर्न को क्लोज कर रहे हैं। तो जब आप उस ट्रांजिशन मोड से होकर के गुजरेंगे, आपको घ-, आपको अपने अंदर की पावर को कायम रखना है, अपने अंदर की पॉजिटिविटी को कायम रखना है, उन चीज़ों से आपको घबराना नहीं है, क्योंकि अब ये एक नई शुरुआत है आपके लिए। अगर आप इसे एज अ ब्लेसिंग लेकर के चलेंगे और इतने पॉजिटिव होकर के अगर आप चलेंगे तो आप अपनी ग्रोथ खुद देख लेंगे। बहुत सारी अबंडेंस आप अट्रैक्ट करने वाले हैं, बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ आपकी तरफ आती हुई दिख रही है with the king of cups and the star cards. बहुत सारी पॉसिबिलिटीज़, बहुत सारे ऑप्शंस आपकी तरफ आ रहे हैं, चाहे मैंने आपको बताया, चाहे वो आपका करियर है, चाहे वो आपकी लव लाइफ है। हम्म, पर काम आपको योद्धा की तरह ही करना है। हम्म, विजडम, यस, स्टेबिलिटी, वो स्टेबिलिटी आपकी तरफ आ रही है, आपकी लाइफ में आ रही है, पर अपनी विजडम को यूज़ कीजिए। ओके, अपनी विजडम को यूज़ कीजिए। हम्म, किसी रिश्ते की हीलिंग भी मैं देख रही हूँ आपके आसपास। अगर आप किसी, अ, किसी से गाइ-, किसी से गाइडेंस लेना चाहें अपने रिश्ते को लेकर के, अपने काम को लेकर के, वो भी आपको मिलती हुई मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही है। आपके आसपास बहुत ही, अ, जैसे मैं कहूँ आपके वेल विशर्स आपको पूरा सपोर्ट करेंगे इस साल माय डियर। स्टेबिलिटी आपको डेफिनेटली मिलेगी, सक्सेस आपको डेफिनेटली मिलेगी, बस अपनी विजडम को, अपनी नॉलेज को, अपने एक्सपीरियंस को आपको यूज़ करना है। क्या मैसेज है डिवाइन? हार्ट चक्रा, देखिए टू टाइम आ गया, हीलिंग एंड हार्ट चक्रा, अब तो आपको कंफर्म हो जाना चाहिए।
हार्ट चक्र आपका फोकस में है। जब तक आपका हार्ट चक्रा ब्लॉक्ड रहेगा आप आगे ग्रो कैसे करोगे माय डियर। हार्ट चक्रा को ओपन करना है आपने वर्गोस। विक्ट्री, सी जैसे ही आपने हार्ट चक्रा को ब्लॉक, सॉरी ओपन करा, वैसे ही आपके लिए यहाँ पे विक्ट्री एंड सक्सेस है। एक नई शुरुआत, एक, एक, एक नई शुरुआत सफलता की, अबंडेंस की, प्रॉस्पेरिटी की, एक नए युग की, एक नई जर्नी स्टार्ट करना, ठीक है। जो भी बैड साइकिल था, मैं कह रही हूँ ना कि अपने आप को बिल्कुल ऐसा मत मानिए वर्गोस कि मेरी लाइफ में अभी तक जो हो चुका है, क्योंकि आपने, अ, पिछले साल तक का जो भी आपने झेला है वो सब नेगेटिव था। अब ये वक्त है उसको हील करके, उसको रिलीज करके आगे बढ़ने का, एक नई शुरुआत करने का, ब्लेसिंग्स की ओर आगे बढ़ने का, पॉजिटिविटी की तरफ आगे बढ़ने का। आपको यहाँ पर डिवाइन बोल रहे हैं क्योंकि आप वो बिगुल बजा रहे हैं, वो सफलता का बिगुल बज रहा है, वो विक्ट्री, वो सक्सेस, वो रिकॉग्निशन आपको मिलती हुई नजर आ रही है। बस थोड़ा सा यहाँ पर हार्ट चक्रा पर आपको काम करना है। हार्ट चक्रा के पीछे पड़ जाइए, हार्ट चक्रा की चैंटिंग शुरू कर दीजिए, इस ग्रीन कलर के साथ काम करना शुरू कर दीजिए, ठीक है। ये बहुत ज़रूरी है। अगर आप अपने रूम में ग्रीन कलर के कर्टेन्स लगाएं लगाएं या ग्रीन कलर की बेडशीट का भी यूज़ करें, किसी भी तरीके से आप यूज़ कर सकते हैं माय डियर, ग्रीन कलर का यूज़ करें, ठीक है। वो आपके हार्ट चक्रा को बहुत हील करेगा। कट योर कॉर्ड्स, देखिए डिवाइन भी आपको क्या बोल रहे हैं। Ask archangel Michael to clear any old attachments to fear that stem from past relationships, freeing you from destructive pattern. तो डेफिनेटली यहाँ पर आपको बोला जा रहा है कि अपनी कॉर्ड्स को ना कट कीजिए, अपने आप को रिलीज कर आ, आ, कीजिए ऐसे लोगों से, ऐसे सिचुएशन से, ऐसे रिलेशनशिप से जो आपको स्टक करके रख रही हैं, जो आपको आगे नहीं बढ़ने दे रही हैं, जो भी अटैचमेंट्स हैं उन सबको क्लियर करने की ज़रूरत है। आर्च एंजल माइकल को इन्वॉल्व कीजिए, उनसे मदद मांगिए, वो आपकी मदद के लिए डेफिनेटली आएंगे। और अगेन यहाँ पे थर्ड टाइम आपके लिए आर्च एंजल राफाइल हैं और वो आपके लिए आए हैं और वो आपको हील करना चाहते हैं, वो आपको सपोर्ट करना चाहते हैं आपके हार्ट चक्रा को हील करने के लिए। तो आप इन दोनों माइकल, आर्च एंजल माइकल और आर्च एंजल राफेल के साथ आप काम कर सकते हैं, उन्हें इन्वॉल्व कर सकते हैं और उनसे मदद मांग सकते हैं। वो डेफिनेटली आपकी मदद करेंगे अगर आप उनसे मदद मांगेंगे तो। वो आपको हील करेंगे, आपके कोड्स को कट करेंगे, ठीक है। और अगर आपको नहीं भी पता है, देखिए वैसे तो बहुत सारी वीडियोस आपको मिल जाएंगी, फिर भी मैं थोड़ा सा बता देती हूँ, भले ही वीडियो थोड़ी लेंथी हो जाए लेकिन ये बहुत ज़रूरी है। जब भी आप हार्ट चक्रा को हील करना है आपको मेडिटेशन में जैसे हम बैठते हैं, आपको यम जब चैंट आप करोगे तो आपको ऐसा फील करना है कि आपके हार्ट चक्रा में एक ग्रीन कलर की लाइट जल रही है, ठीक है, वो ब्राइट हो रही है, ठीक है, ऐसा फील करना है। उस वक्त वो कलर थेरेपी होती है, उससे आपका हार्ट चक्रा हील होगा और आपको बहुत रिलीफ मिलेगा। और ऐसा आपको डेली करना है। मिनिमम आपको चैंटिंग 41 टू 51 टाइम करनी ही करनी है। आप टू टाइम कर सकते हैं, थ्री टाइम कर सकते हैं इन अ डे। और अगर कोड कट की बात की जाए तो आपको मेडिटेशन जैसे आप करते हैं वैसे आप बैठ जाइए अपने चारों तरफ। आप पहले तो अपने डिवाइन को जिन भी इष्ट से आप में बिलीव करते हैं, जिन भी जिनमें भी आप मानते हैं, जिन भी शक्ति में मानते हैं, उन्हें इन्वोक कर लीजिए, उन्हें बुला लीजिए, उनसे प्रार्थना कीजिए कि हे प्रभु आप मेरे पास आ जाइए, मुझे प्रोटेक्ट कीजिए। आर्च एंजल माइकल को बुलाएं और उन्हें बोलिए कि वो आपकी जितनी भी नेगेटिव कॉर्ड्स हैं, जितने भी ओल्ड अटैचमेंट्स हैं, ठीक है, जितने भी रिलेशनशिप्स हैं, चाहे चाहे कोई भी आपकी मेमोरीज़ हैं ऐसी ओल्ड, उनको कट कर दें। तो आप देखेंगे कि आर्च एंजल माइकल के बहुत बड़े बड़े गोल्डन विंग्स हैं और उनके हाथ में एक गोल्डन स्वॉर्ड होती है, ठीक है, और वो उस स्वॉर्ड से वो ब्लैक कलर की जो नेगेटिव कॉर्ड्स हैं उन्हें कट कर रहे हैं, ठीक है। और जब वो कट हो जाए तो आपको अपने आप को जो है एक वाइट कलर के बबल में पाना है कि आप एक वाइट कलर के बबल में, दैट मीन्स कि वाइट लाइट के अंदर हैं, डिवाइन की लाइट के अंदर हैं, डिवाइन के आशीर्वाद के साथ हैं आप। और वहीं आपको आर्च एंजल माइकल को थैंक यू बोलना है और जो आपके इष्ट हैं, जो आपके प्रभु हैं, उन्हें, उन डिवाइन शक्ति को आपको थैंक यू बोलना है, ठीक है। और ऐसा ही आपको आर्च एंजल राफेल के साथ भी करना है, ठीक है। तो ऐसा आप कर सकते हैं, आप खुद ही अपने आप को हील कर लेंगे। तो ये तो आपको करना ही है अगर आप अपनी लाइफ में ग्रोथ चाहते हैं तो, ठीक है, क्योंकि ये साइकिल एंड हो रहा है, आप आपकी तरफ ब्लेसिंग्स आ रही हैं। अगर मैं बोलूँ तो यहाँ पर ना डिवाइन की पूरी नज़र है आप पर, ये पूरे साल आप पर नज़र रहने वाली है। डिवाइन आपको देख रहे हैं, अगर आप इस कार्ड को देखेंगे तो वो आपको देख रहे हैं, पूरी नज़र है उनकी, तो आपके साथ कुछ भी ऊपर नीचे नहीं है। अगर ऐसा आप सोचते हैं तो ये आपकी गलतफहमी है, क्योंकि आपको आगे लेकर जाया जा रहा है और आप आगे जाओगे। तो इसीलिए आपको बोला जा रहा है कि एक्सेप्टेंस में आ जाओ, अपने लिए राइट एक्शंस लेने शुरू कर दो, अपनी हीलिंग करनी शुरू कर दो, ताकि डिवाइन को भी आपको उस प्रोसेस में आगे ले जाने में दिक्कत नहीं हो और आपको भी डिफ़िकल्टी नहीं आए, ठीक है। तो बहुत ही खूबसूरत ईयर रहने वाला है आपके लिए। ट्रांजिशन का मोड है डेफिनेटली, लेकिन अपने अंदर की पावर को कायम रखिए और आगे बढ़िए, क्योंकि सफलता आपकी वेट कर रही है। बहुत ही खूबसूरत। तो ये वर्गोस, ये थी आपकी रीडिंग। होप आपको इससे गाइडेंस मिली हो। मिली है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much for watching my video. God bless you all. Bye bye.